Hello friends, welcome back again. और आज हम बात करेंगे dexorange syrup के बारे में। दोस्तों, काफ़ी लोग डाउट में रहते हैं कि इस सिरप किस काम आती है, क्योंकि जो doctor है इस सिरप को काफ़ी ज़्यादा लिखते हैं। तो ऐसा क्या है, कितने फ़ायदे हैं, क्या क्या है इसके बारे में सब इस video में जानेंगे। अगर आप इस सिरप को लेना चाहते हैं, उसकी डिटेल जानना चाहते हैं, तो इस video को एंड तक ज़रूर देखना, जिससे मैं आपको पूरा डाउट क्लियर कर दूंगा इस video में कि आखिर ये किस काम आती है और उसके कितने अच्छे फ़ायदे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो इसके बारे में जानने से पहले हम जानते हैं कि इस सिरप की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है या इस जैसी सिरप की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है, doctor इन्हें क्यों लिखते हैं। दोस्तों, हम सबको पता है कि हमारी जो बॉडी में हम अगर कुछ खा रहे हैं तो शायद कहीं ना कहीं वो पूरी तरीके से प्योर नहीं है। चाहे आप गाँव का ही कुछ खा लीजिए, आज के समय में कहीं की कोई भी चीज़ इतनी प्योर नहीं होती जो पहले होती थी। दूसरी बात, पॉल्यूशन इतना बढ़ गया है कि हमारी जो ब्रीथ होती है, हमारे जो लंग्स होते हैं, वो इतने ज़्यादा साफ़ नहीं कर पाते हमारे खाने को और हमारी ब्रीथ को, जो कि हम हर एक चीज़ प्योर महसूस कर सके। इन्हीं कारणों की वजह से हमारी बॉडी में होती है आयरन की डेफिशिएंसी, फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी, विटामिन की डेफिशिएंसी यानी कि कमी। अगर हमें आयरन की कमी है तो थकान रहेगी, कमज़ोरी रहेगी। फॉलिक एसिड यानी खून की कमी है तो हमारी बॉडी सही से काम नहीं करेगी, और विटामिन की कमी है तो हमारी बॉडी में कहीं ना कहीं हमें बीमारी या दिक्कत भी देखने को मिल सकती है। ये सब कारण है हमारे खान पान का, हमारे लाइफस्टाइल का, हम कैसे जीते हैं, हम किस एरिया में रहते हैं, वहाँ कितना पॉल्यूशन है कितना नहीं है। तो ये सब निर्भर करता है आपके खान पान पे और आपके कारणों की वजह से doctor इस सिरप को सजेस्ट करते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी सिरप है। अब बात कर लेते हैं कि इस सिरप के क्या क्या फ़ायदे हैं। इस सिरप के सामने आप पढ़ सकते हैं, जैसे कि लिखा हुआ है यहाँ पे Hemnetic syrup, iron, folic acid, vitamin B twelve. दोस्तों, यहाँ पे फॉलिक एसिड बढ़ाती है मात्रा, यानी कि अगर आपके शरीर में खून की कमी है, कमजोरी है, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो गई है जिससे आपकी खून की कमी हो गई, तो ये आपकी खून को बढ़ाती है। साथ साथ आपको कमजोरी, थकान, आयरन की डेफिशिएंसी है वो भी कम करती है, क्योंकि अगर आपके शरीर में कोई भी कमजोरी, थकान रहती है या फिर आप किसी बीमारी से रिकवर करके आए तो doctor आपको आयरन की कमी की सिरप ज़रूर लिखते हैं। इसके अलावा खून की भी कमी होती है तो उसमें ये दोनों ही कामों में ये सिरप एक ही साथ काम में आ जाती है। लेकिन ये चीज़ मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है जो कि मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कि जब मैं इस सिरप को पीता हूँ तो मुझे इससे भूख भी मेरी बढ़ती है खाने की। तो यहाँ पे मुझे ये एक चीज़ इसका प्लस पॉइंट लिखा, हालांकि यहाँ पे कहीं लिखा नहीं हुआ है, लेकिन मैंने एक चीज़ अपनी नोटिस करी है। यहाँ पे आप इसके फ़ायदे अच्छे से पढ़ सकते हैं जो कि इन्होंने दिखाए हुए हैं। Video को पॉज करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं tonic in general weakness, lack of appetite यानी कि भूख की कमी, ये उसको भी बढ़ाती है। तो यहाँ पे दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया सिरप है, आपके कई काम ये एक ही उसमें कर देती है, इसलिए इसे doctor बहुत ज़्यादा सजेस्ट करते हैं। तो इसके बहुत अच्छे फ़ायदे हैं, आपके शरीर की कमजोरी ख़त्म करती है, शरीर का आप कह सकते हैं रंगत होती है, जो आपके शरीर में दाने हैं, झाइयाँ हैं, बालों की कमी है, इन सबको ये दूर करती है। एक ही सिरप है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में बात करें तो इसकी डोसेज दे रखी है जो कि आप देख सकते हैं टू is a day, यानी कि दिन में दो बार आफ्टर मील खाने के बाद। चिल्ड्रन की बता रखी है, आप doctor से सजेशन करके लें। लेकिन मैं आपको यही बोलूँगा कि इस सिरप को आप बिना कंसल्ट करे हुए बिल्कुल ना लें, चाहे कोई भी सिरप हो, कोई भी दवाई हो, आप कोई भी दवाई अपने doctor से कंसल्ट करके बिल्कुल ना लें।
इसका जो प्राइस है 145 के अराउंड है, जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। तो जिन लोगों को ये कमी रहती है उनको ये doctor सजेस्ट करते हैं। तो यही थी इसकी डिटेल इस वीडियो में। आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ जो लोग इसके बारे में पूछ रहे थे उनको पूरी डिटेल इस वीडियो में मिल गई होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और ऐसी वीडियोस के लिए इस चैनल को Subscribe ज़रूर करें, जहाँ पे हम आपको ऐसी वीडियोस डेली लाते रहते हैं। Thank you guys for watching our video.